हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। हमने एक सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम Income Tax के deductions और एग्जम्पशन के सारे सेक्शन वन बाय वन करके डिस्कस करने वाले हैं। हमने पहले deductions लिया है और Deduction में हमने ऑलरेडी चार सेक्शन डिस्कस कर लिया है, section 80D, section 80DDB, section 80U and section 80DD। अगर आप चाहें तो चैनल पे जाके आराम से देख सकते हैं। एक प्लेलिस्ट भी बनाया है, list of income tax deductions। हम जितने भी वीडियो ऐड करते जाएंगे सारे ए, सारे जो है इस प्लेलिस्ट में ऐड करते जाएंगे, ठीक है। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं section 80E, डिटेल में डिस्कस करेंगे और आसान भाषा में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। बेल आइकन प्रेस करने के बाद आपको ऑल पे क्लिक करना है ताकि मैं जब भी वीडियो को अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल यह आता है कि section 80E होता क्या है। तो section 80E एक इंडिविजुअल को Income Tax में Deduction प्रोवाइड करता है अगर उस इंडिविजुअल ने एजुकेशन लोन लिया है और उस एजुकेशन लोन पे आप इंटरेस्ट पे कर रहे हैं। मतलब section 80E में एजुकेशन लोन पे जो हम इंटरेस्ट पे करते हैं उसका Deduction मिलता है। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट कंपोनेंट पे ही Deduction मिलता है, आप जो प्रिंसिपल का अमाउंट पे करते हैं उस पर आपको कोई भी Deduction नहीं मिलता है। नेक्स्ट सवाल यह आता है कि एलिजिबिलिटी क्या होती है section 80E में Deduction लेने के लिए। तो पहली एलिजिबिलिटी ये होती है कि आप एक इंडिविजुअल होने चाहिए तो ही आप Deduction ले सकते हैं। अगर एचयूएफ वगैरह है तो आप deductions नहीं ले सकते हैं, ठीक है, ओनली इंडिविजुअल्स ले सकते हैं। दूसरा पॉइंट ये कहता है कि सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट वाले कंपोनेंट पे ही आपको Deduction मिलता है, प्रिंसिपल वाले कंपोनेंट पे आपको Deduction नहीं मिलता है। थर्ड पॉइंट ये कहता है कि आपने अगर लोन रिकॉग्नाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या फिर चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन से लिया है तो ही आपको Deduction मिलता है। अगर आपने लोन किसी फ्रेंड या फिर रिलेटिव से लिया है तो उसका Deduction आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट ये कहता है कि आपने अगर लोन लिया है तो वो लोन आपने एजुकेशन के लिए लिया हो और वो लोन आपने खुद के लिए या फिर अपने स्पाउस के लिए या फिर अपने चिल्ड्रन के लिए लिया है तो आप Deduction ले सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये बोलता है कि जो आपने लोन लिया हुआ है वो हायर एजुकेशन के पर्पस के लिए ही यूज होना चाहिए, किसी और पर्पस के लिए अगर आप यूज करेंगे तो उसका Deduction आप नहीं ले सकते। नेक्स्ट पॉइंट ये बोलता है कि जो लोन है अगर टैक्स पेयर के नाम से ही लिया हुआ है, मतलब आप अगर Deduction लेना चाहते हैं तो लोन जो है वो आपके नाम पे ही होना चाहिए तो ही आप Deduction ले सकते हैं, अदरवाइज आप Deduction नहीं ले सकते। नेक्स्ट सवाल यह आता है कि section 80E के अंदर हमको कितने अमाउंट तक का Deduction मिलता है। तो इसमें कोई भी मैक्सिमम या फिर मिनिमम अमाउंट, अमाउंट की लिमिट नहीं दी गई है। आप जितना भी इंटरेस्ट पे करते हैं, actual interest during the year आप जो पे करेंगे उतना Deduction आप ले सकते हैं। नेक्स्ट सवाल ये आता है कि लोन हमें कहाँ से लेना है। तो मैंने पहले ही आपको बता दिया, एजुकेशन लोन अगर आप ले रहे हैं तो आपको अप्रूव्ड चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन या फिर रिकॉग्नाइज फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ही होने चाहिए। फ्रेंड या फिर रिलेटिव से अगर आप लोन लेते हैं तो उसका Deduction नहीं मिलता है।
नेक्स्ट सवाल ये आता है कि section 80E में Deduction लेने के लिए क्या हमें कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ की जरूरत पड़ती है? तो जवाब ये है कि जब आप आईटीआर फाइल करते हैं तो आईटीआर फाइल करते वक्त आपको सिर्फ और सिर्फ अमाउंट डालना होता है कि आपने कितना इंटरेस्ट पे किया है, ठीक है। वहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट अटैच करने की जरूरत नहीं पड़ती है, वहाँ पे कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन नहीं होता है, ठीक है। तो आपको सिर्फ एजुकेशन लोन में आपने कितना इंटरेस्ट पे किया है वही आपको डालना है और अपने आईटीआर को फाइल कर देना है और Deduction ले लेना है, ठीक है। बाई एनी चांस अगर कोई फ्यूचर में स्क्रूटनी आती है, बाई एनी चांस फ्यूचर में अगर कोई स्क्रूटनी आती है तो आपको डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। अब क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी? तो पहला सैंक्शन डॉक्यूमेंट, मतलब जब आपने लोन लिया था तो आपको एक सैंक्शन लेटर मिला होगा, पहला वो लगेगा। दूसरा रीपेमेंट स्टेटमेंट, आप जब लोन पे करते हैं तो कैसे पे करते हैं उसका रीपेमेंट स्टेटमेंट लगेगा, जिसमें प्रॉपरली बाइफर्केशन होना चाहिए प्रिंसिपल और इंटरेस्ट का। एंड थर्ड, आपको ना बैंक, अगर आपने बैंक से लिया है तो बैंक मतलब जिस भी इंस्टीट्यूशन से आप लेते हैं तो वो आपको इंटरेस्ट का सर्टिफिकेट देता है जिसमें लिखा होता है ड्यूरिंग द ईयर आपने कितना इंटरेस्ट पे किया है और कितना प्रिंसिपल पे किया है, ठीक है। जितना सर्टिफिकेट में इंटरेस्ट लिखा है अगर आपने उतना ही आईटीआर में दिखाया है तो कोई दिक्कत नहीं है, स्क्रूटनी में आप ये अपलोड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट सवाल है कि कितने टाइम तक हम Deduction ले सकते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, तो ध्यान से सुनिएगा। Deduction जो है आप मैक्सिमम आठ असेसमेंट ईयर, एट असेसमेंट ईयर तक आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जब से आपने लोन को रीपे करना स्टार्ट किया है, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं, अगर आपने लोन पाँच साल में ही कंप्लीट कर दिया तो आपको पाँच साल तक ही Deduction मिलेगा। अगर आपने पाँच साल तक पे नहीं किया और आपको नौ साल या फिर दस साल लग गए तो मैक्सिमम आठ साल ही आप ले सकते हैं, उससे ज़्यादा आप नहीं ले सकते। एग्जाम्पल लेते हैं, मान लीजिए आपने एजुकेशन लोन लिया है फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस चौबीस में, ठीक है, तो उसका असेसमेंट ईयर कितना हो गया चौबीस पच्चीस, मतलब असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस से लेके असेसमेंट ईयर तीस इकतीस तक आप आराम से Deduction ले सकते हैं इंटरेस्ट का आठ असेसमेंट ईयर तक, ठीक है, अगर आपने आठ साल तक पे किया है तो। एग्जाम्पल लेते हैं, मान लीजिए आपने पाँच साल में ही रीपे कर दिया, ठीक है, तो जितने साल में आपने रीपे किया है सिर्फ उसी साल में ही आपको Deduction मिलेगा, उसके आगे आपको Deduction नहीं मिलेगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल ये है कि मान लीजिए अपना लोन जो है आपने ग्यारह साल में कंप्लीट किया तो आपको सिर्फ और सिर्फ आठ साल का ही Deduction मिलेगा, बाकी के तीन साल में आपको Deduction नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको प्रॉपरली section 80E समझ में आ गया होगा। जितने भी डाउट्स थे मैंने लगभग सारे क्लियर करने की कोशिश की है यहाँ पे, फिर भी आपके मन में कोई भी डाउट वगैरह है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम सारे सेक्शंस वन बाई वन करके अपलोड करने वाले हैं, तो मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि हम जब भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप एक बार गो थ्रू कर सकते हैं, ताकि आप जब आईटीआर फाइल, फाइल करने जाएंगे फाइनली तो आपको याद आएगा कि कौन-कौन से सेक्शन जो है वो आपके लिए अप्लीकेबल है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and all the best.